आज की इस वीडियो में हम लोग मेंडल के प्रयोग को देखेंगे और साथ ही मैं यहाँ पर आपको चार ऐसे क्वेश्चन बताऊंगा जिसका आंसर एक ही होने वाला है, इसलिए आज का जो ये वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि वह कौन सा चार क्वेश्चन है जिसका आंसर एक ही होने वाला है। तो देखिए हमारे पास जो पहला प्रश्न है यानी जो पहला क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से है, anuvanshikta संबंध में मेंडल के योगदान को लिखें। अगर ये क्वेश्चन आता है तब भी आपको यही आंसर लिखना है, अथवा मेंडल के प्रयोग को लिखें। अगर मेंडल के प्रयोग को लिखें मतलब इस टाइप का प्रश्न आता है तब भी आपको यही उत्तर लिखना है। अथवा देखिए आगे क्या है, अथवा देखिए लिखा हुआ है कि मेंडल के प्रयोग से कैसे पता चला कि विभिन्न लक्षण स्वतंत्र रूप से वंशानुगत होते हैं। अगर ये क्वेश्चन आता है ना तब भी आपको यही आंसर लिखना है। देखिए अगला क्या है कि अथवा देखिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, मेंडल के प्रयोग द्वारा कैसे पता चला कि लक्षण प्रभावी अथवा अप्रभावी होते हैं। तो यहां पर ये चार क्वेश्चन है और ये चार क्वेश्चंस का एक ही आंसर होने वाला है, इसलिए ये जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए आंसर में चलते हैं और समझते हैं इसके आंसर को। आंसर को देखने से पहले आप सबसे पहले समझिए कि परागण क्या होता है, ठीक है। ऐसे मैं परागण को जनन चैप्टर में बता दिया था, लेकिन मैं यहां पर आपको फिर से एक बार बता देता हूं। देखिए ध्यान से, ये जो आपका परागकोश है, ये जो परागकोश आप देख पा रहे हैं, यहां पर आपका होता है परागकण। क्या होता है? परागकण। और ये परागकण जब इस वर्तिकाग्र पर आ जाता है, ये जो वर्तिकाग्र आप देख रहे हैं लिखा हुआ है वर्तिकाग्र, मतलब ये जो परागकण है जब इस वर्तिकाग्र तक पहुंच जाता है तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं परागण। क्या कहेंगे? परागण कहेंगे। देखिए लिखा है कि जब एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प के या उसी जाति के अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचती है तो इस प्रक्रिया को परागण कहते हैं। तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? परागण कहते हैं। बात समझ में आया? इसी प्रक्रिया को हम लोग परागण कहेंगे। और परागण दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्वपरागण और एक होता है परपरागण। खैर उससे हमको मतलब नहीं है, तो परागण के बारे में आप समझ गए। तो चलिए अब हम लोग मेंडल के प्रयोग को देखते हैं। ये आपको नहीं लिखना है, ये केवल मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि परागण क्या होता है, क्योंकि हम लोग आगे परागण का यूज करेंगे। और वर्तिकाग्र क्या होता है, देखिए यहाँ पर ये जो है ये हमारा वर्तिकाग्र है, ये जो पुष्प है यहाँ पर क्या है, ये हमारा वर्तिकाग्र है। तो यहाँ पर जो हम लोग लेने वाले हैं, ठीक है, जो कंसेप्ट को समझेंगे, देखिए एक्चुअल में हर फूल में वर्तिकाग्र होते हैं। क्लियर है यहां तक? परागण वर्तिकाग्र समझ गए। चलिए अब मेंडल के प्रयोग को देखते हैं, ठीक है। देखिए आनुवंशिक गुणों के संबंध में मेंडल का योगदान अहम है। मतलब ये जो आनुवंशिक गुण है, इसका जो प्रतिपादन है, इसके जो जनक है, इसके जो फादर है, कौन है, तो मेंडल है। इसलिए जो मेंडल जी का जो योगदान है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके लिए मेंडल ने मटर के दो पौधे लिए। मेंडल ने क्या किए, मटर के दो पौधे लिए। उन्होंने मटर का एक बौना पौधा लिया जिसे देखिए दोनों छोटा हाथ का टी है, यानी कि स्मॉल टी टी, ये भी स्मॉल टी है, ये भी स्मॉल टी है, तो स्मॉल टी टी से दिखाया। तथा मटर का एक लंबा पौधा लिया जिसे कैपिटल टी, मतलब कैपिटल टी कैपिटल टी से दिखाया। समझ में आया? मेंडल जी ने क्या किए, मटर के दो पौधे लिए, एक बोना पौधा लिया जिसे स्मॉल टी स्मॉल टी से दिखाया और एक मटर का लंबा पौधा लिया जिसे कैपिटल टी कैपिटल टी से दिखाया। मेंडल ने मटर के लंबे पौधे तथा बोने पौधे के बीच परागण कराए। अब परागण क्या होता है अभी मैंने आपको बताया। तो मेंडल ने क्या किए, मटर के लंबे पौधे और बोने पौधे के बीच परागण कराए। इसे मेंडल का प्रयोग कर कहते हैं। यहाँ पर क्या लिखिएगा, कहते, कहते, इस प्रकार से लिखिएगा, कहते। बात समझ में आया? ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, मेंडल का प्रयोग कहते हैं। क्लियर है, यहां तक दिक्कत नहीं है। मेंडल जी ने क्या किए, मटर के दो पौधे लिए, एक बोना पौधा लिया जिसे स्मॉल टी स्मॉल टी से दिखाया, एक लंबा पौधा लिया जिसे कैपिटल टी कैपिटल टी से दिखाया। और मेंडल जी ने क्या किए, मटर के लंबे पौधे और बोने पौधे के बीच परागण कराए, और इसे को हम लोग मेंडल का प्रयोग कहते हैं। यहां तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या होता है। इसके लिए सर्वप्रथम मेंडल ने बोने पौधे के फूलों को खोलकर उनके सारे पुंकेसर हटा दिए तथा एक लंबे पौधे के फूलों को खोलकर उनके परागकणों को निकालकर बोने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्रों पर गिरा दिया। मेंडल जी ने क्या किया, सर्वप्रथम एक बोने पौधे के फूलों को खोला, ठीक है, और खोलकर उनके सारे पुंकेसर हटा दिए। जितने भी पुंकेसर है सारे के सारे पुंकेसर हटा दिए। पुंकेसर अगर आप देखना चाहते हैं, देखिए इस फूल में आप देख सकते हैं पुंकेसर कौन वाला है। देखिए पुंकेसर ये जो है ना, ये मतलब ये परागकोश और ये तंतु को मिलाकर हम लोग पुंकेसर कहते हैं। तो जो पुंकेसर होता है फूल में, उस पुंकेसर को हटा दिया। क्लियर है, पुंकेसर को हटा दिए तथा जो बोना जो बोना पौधे का जो फूल है उनके सारे पुंकेसर को हटा दिए। फिर क्या करते हैं, एक लंबे पौधे के फूलों को खोलकर उनके परागकणों को निकालकर बोने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्र पर गिरा दिए। और एक लंबा पौधा का जो फूल है उसको लेता है, उसको खोलता है, उनके परागकणों को निकालता है और बोने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्र पर गिरा देता है। समझ में आया कि नहीं आया? आप फिर से एक बार इस चीज को समझिए। देखिए लैंग्वेज से ही आप समझ पाएंगे। क्या है कि मेंडल ने बोने पौधे के फूलों को खोलकर उनके सारे पुंकेसर हटा दिए। मेंडल जी ने क्या किए, बोने पौधे का जो फूल था उस फूल को लिया और उसके सारे पुंकेसर को हटा दिए।
तथा एक लंबे पौधे के फूलों को खोलकर उनके परागकणों को निकालकर, ठीक है, और एक लंबा पौधा का जो फूल था उसको लिया, उनके सारे परागकणों को निकाला और निकालने के बाद बोने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्र पर गिरा दिया और जो भी परागकण थे उसको क्या किया, बोने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्र पर गिरा दिया। यानी क्या करा रहे हैं यहाँ पर, अभी मैंने आपको बताया जब परागकणों को जब वर्तिकाग्र तक पहुंचता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, अभी मैंने आपको बताया यहाँ पर देखिए, उसे हम लोग क्या कहते हैं, परागण कहते हैं। तो मेंडल क्या कर रहे हैं यहाँ पर, परागण ही तो करा रहे हैं। जो लंबे पौधे हैं और बौने पौधे हैं उनके बीच क्या करा रहे हैं, परागण करा रहे हैं। तो क्या किए, वर्तिकाग्र पर गिरा दिया, ठीक है। इनमें प्राप्त बीजों से मेंडल ने पौधे उगाए जिन्हें जनक पीढ़ी पी कहते हैं। समझ में आया? जब इस प्रकार का काम किए, मतलब जब यहाँ पर जो बोने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्र पर जब गिरा दिया परागकणों को, तो उनसे जो भी बीज प्राप्त हुआ, मेंडल जी ने उस बीज से क्या किए, पौधे उगाए, जिन्हें हम लोग कहते हैं जनक पीढ़ी। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग जनक पीढ़ी कहते हैं। क्लियर है? आगे देखिए आगे क्या होता है। जनक पीढ़ी के पौधे से प्राप्त बीजों से फिर पौधा उगाए, ठीक है। अब जनक पीढ़ी का जो पौधा था, अब उससे जो बीज प्राप्त हुआ, उस प्राप्त बीज से क्या करता है, फिर पौधा उगाता है, जिन्हें हम लोग प्रथम संतति F1 कहते हैं। और इसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रथम संतति या फिर F1 कहते हैं। इन पौधों में सभी पौधे लंबे थे और ये जो प्रथम संतति वाला है ना, यहाँ पर जितना भी पौधा हुआ था सारा का सारा पौधा हमारा क्या था, लंबा पौधा ही था, ठीक है। इन पौधों से प्राप्त बीजों से फिर पौधा उगाए। अभी जो प्रथम संतति में जितना भी हमको लंबा पौधा मिला, यहां से क्या किया, बीज प्राप्त किया और इस बीज से फिर पौधा उगाया, जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, जिन्हें कहते हैं द्वितीय संतति। जिसे हम लोग क्या कहते हैं, द्वितीय संतति या फिर F2 कहते हैं। इन पौधों में चार में से तीन पौधा लंबा तथा तथा लंबा था एवं एक पौधा बौना था। और यहां से चार पौधा प्राप्त हुआ और चार में से तीन पौधा हमारा लंबा था और एक पौधा क्या था, बौना था। तो आप देखिए, पहले हमारे पास लंबा और बौना पौधा था, जो प्रथम संतति हुआ वहां पर सारा का सारा लंबा हुआ। द्वितीय संतति में क्या होता है, हमको यहाँ पर बौना पौधा भी मिला और लंबा पौधा भी मिला। इससे क्या पता चलता है, इससे मेंडल को पता चला कि आनुवंशिक गुण स्वतंत्र रूप से वंशानुगत होते हैं। इसका मतलब देखिए क्या होता है, मान लीजिए आप देखे होंगे आपके गांव में, शहर में, आस पड़ोस में, मान के चलिए कोई एक फैमिली है, मतलब कोई एक परिवार है। अगर उस परिवार में अगर थोड़ा गुठा गुठा आदमी, जो बौना बौना आदमी होता है, अगर बौना आदमी अगर है तो देखिएगा कि उसके परिवार में अधिकतर जो भी आदमी होता है ना, जो भी जन्म लेता है बच्चा जो भी हो, तो सब क्या होता है, बौना बौना ही होता है, ठीक है। और आप ऐसे भी फैमिली देखे होंगे कि जिस घर में लंबा लंबा आदमी है तो उस घर में जो भी बच्चे होते हैं ना, अधिकतर लंबा लंबा ही होते हैं। तो यही क्या होते हैं, वंशानुगत होते हैं, मतलब ये अपना जो वंश है, वंश के साथ साथ ये पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होता है, चलते रहता है। बात समझ में आया?
तो इससे क्या मेंडल को पता चला कि इससे मेंडल को पता चला कि आनुवंशिक गुण स्वतंत्र रूप से वंशानुगत होते हैं और यह पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। जो मैंने आपको अभी बात बताया वही यहाँ पर भी कह रहा है। फिर आगे बढ़िए, आगे क्या है देखिए, इस प्रयोग में लंबेपन का गुण पहले एवं प्रभावी रूप से दिखाई पड़ता है। सबसे पहले लंबा पौधा हमको प्राप्त हुआ था, इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग प्रभावी लक्षण कहते हैं। क्लियर है। जबकि बौनेपन का गुण बाद में दिखाई पड़ता है, इसलिए इसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं। ठीक है, और ये जो चीज है इस चीज को अभी मैं आपको समझाता हूं, पहले आप इस चीज को समझिए कि क्या कंसेप्ट यहां पर हुआ था। ठीक है, तो मेंडल जी ने क्या किया, सबसे पहले दो प्रकार का मटर का पौधा लिया, एक लंबा पौधा लिया, ठीक है, और एक बौना पौधा लिया। ये जो आप बड़ा बड़ा टी देख रहे हैं ये हमारा क्या था, लंबा पौधा था, तो ये हमारे क्या है, लंबा पौधा है। ठीक है, और ये हमारे क्या है, बौना पौधा है। ये हमारा छोटा टी, छोटा टी जो है ये क्या है, बौना पौधा है, बौना पौधा। यहाँ पर क्या किया गया था, परागण कराया गया था। अब देखिए, अब ये जो है ये लंबा पौधा और ये बौना पौधा, यहाँ से जो बीज प्राप्त हुआ था इसे हम लोग क्या कहते हैं, जनक पीढ़ी पी कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर जो परागण हुआ, इस परागण के कारण यहाँ पर यहाँ पर हमारी जो जनक पीढ़ी है, यहाँ से जो बीज प्राप्त होता है, यहाँ से फिर से पौधा उगाया जाता है। और जैसे कभी हम लोगों ने पढ़ा कि यहाँ पर जितना भी पौधा होता है सारा का सारा पौधा हमारा क्या होता है, लंबा होता है। किस प्रकार से देखिए, ये जो आप टी देख पा रहे हैं, ये टी क्या करता है, इस टी के साथ मिलकर, इस टी के साथ मिलकर टी और टी बनाता है। ठीक है, अब ये टी जो होगा एक बार इसके साथ मिलेगा और यहाँ पर भी क्या बनाएगा, टी और टी बनाएगा। अब ठीक है, मैं यहाँ पर कलर चेंज कर देता हूं ताकि आप अच्छे तरीके से समझ पाए। ये जो टी है अब इस टी से मिल जाता है, ठीक है, और यहाँ पर भी टी और टी ही बनाता है, और ये जो टी है फिर से और एक बार इसके साथ करता है और यहाँ पर भी टी और टी ही बनता है। तो ये जो टी टी है, टी टी है, टी टी है, टी टी है, ये सारा का सारा हमारा क्या होता है, सभी के सभी लंबे पौधे होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, सभी पौधे लंबे हैं, सभी पौधे लंबे हैं, मतलब यहाँ पर जितना भी पौधा है ना सारा का सारा हमारा लंबा है, लंबे हैं। ठीक है, और इसे ही इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, इसे ही हम लोग कहते हैं प्रथम संतति। इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं प्रथम संतति, प्रथम संतति, जिसे हम लोग F1 कहते हैं। क्या कहते हैं, F1। Clear है बात। अब देखिए यहां पर देखिए सारा का सारा पौधा हमारा क्या लंबा है, यानी यहाँ पर ये जो टी है ना, ये टी, टी क्या है, प्रभावी है, टी प्रभावी लक्षण है, टी प्रभावी लक्षण है। बात समझ में आया, क्लियर है बात यहां तक। अब क्या होता है आगे, यहां पर ये जो प्रथम संतति है, प्रथम संतति से जो भी पौधा है यहां से फिर से बीज प्राप्त करते हैं और बीज प्राप्त करने के बाद फिर से पौधे रोपते हैं, और पौधे रोपने के बाद चार पौधा वहां से होता है और चार में से तीन पौधा लंबा प्राप्त होता है और एक हमारा बौना पौधा प्राप्त होता है। इसी से मेंडल को पता चलता है कि जो ये आनुवंशिक गुण है ये स्वतंत्र रूप से वंशानुगत होते हैं और ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहता है। क्लियर है यहाँ तक? अब क्या होगा देखिए, ये जो प्रथम संतति है, प्रथम संतति में सारा का सारा पौधा हमारा क्या है, टी, मतलब एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी। तो यहाँ से जो बीज भी हमको मिलेगा ना, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी टाइप का ही बीज मिलेगा। तो देखिए आगे <clears throat> यहाँ पर, यहाँ पर ये जो हो रहा है, ठीक है, हमने क्या लिया, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी। तो देखिए अब ये टी क्या करेगा, इस टी के साथ टी और टी बनाएगा, कैपिटल टी कैपिटल टी बनाएगा। क्लियर है। फिर से ये जो टी है इस स्मॉल टी के साथ क्या बनाएगा, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी बनाएगा। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर ये जो स्मॉल टी है इस टी के साथ मिलाकर क्या बनाएगा, एक टी और एक टी बनाएगा। और ये जो टी है इस टी के साथ मिलकर क्या बनाएगा, दोनों स्मॉल टी स्मॉल टी बनाएगा। बात समझ में आया? और देखिए अब यहाँ पर अब ये जो हमें मिला ना, ये ये सबको हम लोग बोलते हैं द्वितीय संतति। क्या बोलेंगे इसको हम लोग, द्वितीय, द्वितीय संतति बोलेंगे, द्वितीय संतति। एक सेकंड अच्छे तरीके से लिख देता हूं मैं। इसे हम लोग क्या कहेंगे, द्वितीय संतति कहेंगे, जिसे हम लोग एफ टू कहते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, एफ टू कहते हैं। अब देखिए यहां से यहां तक जो पौधा है मेरे पास, ये जो capital T capital T capital T small T capital T small T, ये सब हमारा सारा का सारा लंबा पौधा है। क्या है, लंबा पौधा, लंबा पौधा, लंबा पौधा है। समझ में आ रहा है? और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी अगर ये लंबा पौधा है तो यहाँ पर किसका प्रभाव है, टी का प्रभाव है। कौन टी का, तो कैपिटल टी। तो यहाँ पर क्या है, टी प्रभावी लक्षण है। क्या है, टी प्रभावी लक्षण है, लक्षण है। और अगर यहाँ पर कैपिटल टी प्रभावी लक्षण है तो ये जो स्मॉल टी होता है ये अप्रभावी होता है। अब अगर ये तो प्रभावी हो गया तो यहाँ पर जो स्मॉल टी है ये क्या होगा, अप्रभावी होगा। लेकिन यहाँ पर ये जो दो ठो है ना, टी और टी, ये क्या है हमारा, ये हमारा बोना पौधा है। ये क्या है हमारा, बौना पौधा है। और अगर ये बोना पौधा है तो देखिए यहाँ पर क्या है, स्मॉल टी स्मॉल टी है, यानी यहाँ पर प्रभावी लक्षण क्या है, टी प्रभावी लक्षण होगा, टी प्रभावी लक्षण, टी प्रभावी लक्षण है। समझ में आ रहा है कि नहीं यार? बस यही यहाँ पर कंसेप्ट ही है, यही कंसेप्ट है और यही चीज को यहाँ पर लिखा गया है। क्या लिखा गया है कि कैपिटल टी कैपिटल टी एवं कैपिटल टी स्मॉल टी दोनों लंबे पौधे हैं, जबकि स्मॉल टी स्मॉल टी बोना पौधा है। ये जो कैपिटल टी स्मॉल टी पौधे में टी प्रभावी लक्षण है तथा ये जो स्मॉल टी है ये क्या है, अप्रभावी लक्षण है। क्लियर है? तो जो यहाँ पर चार क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन का मात्र आपको यहाँ पर एक ही यही वाला आंसर लिखना है। सारा का सारा कंसेप्ट आपका सिंपल है, ठीक है। चलिए मैं आपको एक बार फटाफट एकदम फिर से एक बार आपको बता ही देता हूँ यहाँ पर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। यहाँ पर क्या होता है, मेंडल क्या करते हैं, मटर के दो पौधों पर अपना प्रयोग करते हैं।
मेंडल जी क्या करते हैं, मटर का एक बोना पौधा लेता है जिसे हम लोग स्मॉल टी स्मॉल टी से दिखाते हैं, मतलब सूचित करते हैं। और मेंडल जी एक लंबा पौधा लेते हैं जिसे टी टी से दिखाते हैं, मतलब कैपिटल टी कैपिटल टी से। और ये मेंडल क्या करते हैं, मटर के लंबे पौधे और बोने पौधे के बीच परागण कराते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, फिर यहाँ पर क्या होता है, <clears throat> मेंडल जी मेंडल ने बौने पौधे के फूलों को खोलकर उनके सारे पुंकेसर हटा देते हैं तथा एक लंबे पौधे के फूलों को खोलकर उनके परागकणों को निकालकर बौने पौधे के फूलों के वर्तिकाग्र पर गिरा दिया, ठीक है। इनमें प्राप्त बीजों से मेंडल ने पौधे उगाए जिन्हें जनक पीढ़ी पी कहते हैं। आगे देखिए क्या होता है। अब यहाँ पर ये जो जनक पीढ़ी के पौधे से प्राप्त बीजों से फिर पौधा उगाए जिन्हें प्रथम संतति एफ वन कहते हैं। इन पौधों में सभी पौधे लंबे थे। इन पौधों से प्राप्त बीजों से फिर पौधा उगाए जिन्हें द्वितीय संतति एफ टू कहते हैं। इन पौधों में चार में से तीन पौधा लंबा था एवं एक पौधा बौना था। इससे मेंडल को पता चला कि आनुवंशिक गुण स्वतंत्र रूप से वंशानुगत होते हैं और यह पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। क्लियर है? और यहाँ पर आपको थोड़ा सा लिख देना है, बस आपका आंसर कंप्लीट। इस प्रयोग में लंबेपन का गुण पहले एवं प्रभावी रूप से दिखाई पड़ता है, इसलिए इसे प्रभावी लक्षण कहते हैं, जबकि बौनेपन का गुण बाद में दिखाई पड़ता है, इसलिए इसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं। कैपिटल टी कैपिटल टी एवं कैपिटल टी स्मॉल टी दोनों लंबे पौधे हैं, जबकि स्मॉल टी स्मॉल टी बोना पौधा है। कैपिटल टी स्मॉल टी पौधे में टी प्रभावी लक्षण है तथा स्मॉल टी अप्रभावी लक्षण है। तो यही था इस क्वेश्चन का आंसर। फिर आपको क्या करना, आगे आपको इस चित्र को एक ठो बना देना है और फिर आपको इस चित्र को बना देना है। तो बस आप अगर इस प्रकार से कर देते हैं तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। Thank you.